Hello everybody, मैं हूँ रशब, आपका Excel दोस्ट, ExcelSuperstar.org से इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि आज के समय में आपको Macros की जानकारी क्यों होनी चाहिए Why learn Macros? दोस्तों, तीन important reason है 1. Speed, 2. Automation, 3. Career Progression मैं आपको इन तीनों के example दूँगा अगर आप Excel में काम करते हो, चाहे वो finance हो, accounts हो या IT में हो आप अगर काम जल्दी करोगे, आप घर जल्दी जाओगे, आपको promotion भी जल्दी मिलेगा तो इन example आपको दिखाना चाहूँगा, speed related मान दीजे, आपके पास एक MIS report है, जिसमें अलग-अलग sheets है जिसके नाम है, North Quarter 1, East Quarter 1, West और South Quarter 1 अब अगर ये report आप अपने boss को भीजते हो, तो उनके लिए बहुत ही difficult होगा ये अलग-अलग sheets में जाके data को pull करना, right? वेल, अच्छा ये होगा, कि आपके sheet में एक button हो, जिसको वो press करें और press करते ही, ये index फटाफट बन जाए अगर आप index में किसी दूसरे link को click करते हो, let's say South Quarter 1, आप वापस से South Quarter 1 वाले sheet में पहुँच जाओगे ये था example speed का, क्योंकि दोस्तों अगर आपने खुद क्या होता बिना macro से, तो आपको एक-एक करके सारे sheets के नाम लिखने होते और एक-एक करके सारे sheet के नाम को आपको link करना होता hyperlink के दुआरा, ये था example speed का, अब मैं आपको एक example दिखाऊंगा automation का, किस तरह आप अपने reports को automate कर सकें, तयार कर सकें और especially, आज जब GST India में launch हो चुका है, reports की इत्ती भरभार है, तो अगर आपको घर चल दी जाना है, आगे बढ़ना है, तो automation करना ही होगा तो आईए देखते हैं, एक example automation के नाव, मान लीजे, आपके पास एक report है North Quarter 1, जिसमें तीन customer के नाम है, उनके सारे sales amount, फिर अगले sheet में east है, अगले sheet में west और last sheet में south मैंने इन चारों को अलग-अलग color दिया है, ताकि आप different sheet कर सको, उनमें difference देख सको, अब अगर इन सब को जोड के एक बनाना हो, तो आप क्या करोगे, आप अगले sheet में जाओगे, वहाँ पर आप टीटा को copy करोगे, आप paste करोगे, और ऐसा करते रहोगे, अगर आपको ऐसा आपट चाहिए, तो दोस्तों मैं आपको example दिखाता हूँ, अगर आपको macros की जानकारी है, आपको जाना है view में, macros में, view macros में, और एक macro बना-बनाया है, जिसको मैं run करने वाला हूँ, click करता हूँ run के उपर, wow, ये क्या हुआ, एक second में, मुझे एक message मिलता है, कहा जाता ह success, work completed, मैं कहता हूँ, okay, और देखने पर ये मालुम परता है, कि चारो sheets के data को copy-paste कर दिया गया है, तो दोस्तों सोचिए, अगर ये sheets 50 होते या 60 होते या 100 होते, आपका काम एक से 10 second के बीच में होगा, ना कि 4 घंटे में, ये था example automation का, अगर आप ये दोनों में महारत हासल क आप कोई भी job site में जाएं, और type करें, Excel Macros Specialist, आई ये देखते हैं, तो मैं पहुँच जाता हूँ, नौक्री.com पर, और यहां लिखता हूँ, Excel Macros, मारो नहीं, Macros, enter, और देखते हैं कि किस तरह के jobs आपके सामने आएंगे, तो मुझे दिख रहा है, बैंगलोर में एक job है, आउके, 3-6 लाक, इनको आना चाहिए, VBA, Advanced, Excel, MIS Reporting, Spreadsheets, कहीं-कहीं पर आपको शायद salary नहीं mention की गई हो, लेकिन जस्ट मैं एक बार नजर घुमा के देखना चाहता हूँ, कि अलग-अलग areas में, अगर आप automate कर सको, Excel Macros के through, तो क्या-क्या salary range पे आप काम कर सकोगे, दोस्त guarantee है कि आप आगे बढ़ते रहोगे, तुमने last कुछ मिनटों में ये discuss किया कि हमें Excel Macros क्यों आना चाहिए, तो आपको अगर इस सफर में मेरे साथ आगे बढ़ना है, हमारे next videos को sequence में देखते रहिएगा, सीखते रहिए, सिखाते रहिएगा, और बनते रहिएगा Excel Superstar, मैं र आपसे वापस मिलूंगा अगले वीडियो में